और एक बार लोगों को लगता है कि शायद ये कुछ खेल है या कुछ ऐसा है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कोई व्यक्ति अगर ज़्यादा बीमार हो गया तो देवता से पूछ के वो बिल्कुल ठीक हो जाता है। अभी तक भी ये परंपरा है, डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है।
इस वक्त यहाँ पर kedarnath dham में मौजूद हूँ और यहाँ पर यमुनोत्री से पूरा एक ग्रुप आया हुआ है। आप यहाँ पर तस्वीरों में देख भी सकते हैं कि किस तरह से यहाँ पर ये ग्रुप आया हुआ है। अब इस ये जो ग्रुप है किस लिए आया है, क्यों आया है, किस तरह से हम ये इनके देख रहे हैं कि ये जो करतब कर रहे हैं, ये जो डोली हम यहाँ पर देख रहे हैं, तो इन सब का क्या महत्व है, ये सब क्या है, इनसे हम जानेंगे। हमारे साथ यहाँ पर महोदय जी मौजूद है। आपका क्या नाम है?
मैं पुरुषोत्तम उनियाल, अध्यक्ष पुरोहित महासभा यमुनोत्री धाम।
ये आप थोड़ा सा बता सकते हैं कि ये जिस तरह से हम देख रहे हैं यहाँ पे करतब देख रहे हैं, एक डोली जैसा हम देख रहे हैं, तो ये कौन है, क्या है, किस तरीके से आते हैं, क्यों आते हैं और ये कहाँ जाएंगे?
जी, ये हमारी सनातन की बहुत बड़ी पुरानी परंपरा है और गढ़वाल में ज़्यादातर इसकी बहुत मान्यता है। गढ़वाल में है, हिमाचल में है, ये देव डोलियाँ होती हैं हमारे यहाँ। तो देव डोलियों में देवताओं की मूर्तियाँ रखी जाती हैं और उस प्रकार से वो देवता अवतरित होते हैं और अपना जो है जो जनता जनार्दन का दुख है उसको दूर करते हैं और सच्चाई को बयां करते हैं। इनको हमारे यहाँ न्याय का देवता भी बोलते हैं। किसी आ, कोई व्यक्ति अगर ज़्यादा बीमार हो गया तो देवता से पूछ के वो बिल्कुल ठीक हो जाता है। अभी तक भी ये परंपरा है, डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये डॉक्टर भी हमारे हैं, मास्टर भी हमारे हैं, जो पद्धति चला देंगे उन्हीं के पद चिन्हों पे हम लोग चलते हैं। ये बहुत पहले से चल के आया है, हमारी परंपरा है। और जो आप देख रहे हैं यमुना जी के भाई हैं, शनि महाराज जी की डोली है। और शनि महाराज जी जो कि चारों धाम के आराध्य देव हैं हमारे गढ़वाल के, कहते हैं कि आ, चारों धाम की जो है जो है यमुनोत्री, गंगोत्री, kedarnath, बद्रीनाथ, इसमें ये होता है कि पहला यमुनोत्री का धाम किया जाता है। जो भी चारों धाम करने यात्रा आते हैं तो यमुना भक्ति है, गंगा ज्ञान है, kedarnath वैराग्य है जहां हम पहुंचे हैं, और बद्रीनाथ जो है मोक्ष है। ये चतुर्वर्ग फल की प्राप्ति मिलती है और उसके आराध्य देव जो है शनि महाराज जी है। और यमुना जी के भाई हैं, जैसे शीतकाल में या अक्षय तृतीया को जब कपाट खुलते हैं तो शनि महाराज जी की डोली अपनी बहन को छोड़ने जाती है और फिर लेने भी आती है भैया दूज के दिन। आज जो है इस समय बद्री और kedarnath की यात्रा पे शनि महाराज जी निकले हुए हैं, तो हमारे क्षेत्र के लोग आए हुए हैं। बारह गांव गीट के आराध्य देव है। तो अब आज kedarnath में रुके कल रात को, आज जो है यहाँ से आधे रास्ते में जाएंगे। कल बद्री धाम का है, परसों वहीं का निवास है, उसके बाद जो है यमुनोत्री प्रस्थान होगा। और इनका आशीर्वाद लेने के लिए दूर दूर से लोग आते हैं जो इनकी महिमा को समझता है। और एक बार लोगों को लगता है कि शायद ये कुछ खेल है या कुछ ऐसा है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इनकी आस्था और विश्वास जिस दिन आपको किसी को भी हो जाएगा, जो भी दर्शक देख रहे होंगे, तो वो इनकी मान्यता माने और खुशी मठ खरसाली में आए और जो अपने मनोरथ हैं उसके बारे में सब चीज़ आपका इतिहास खोल के देवता हमारे रख देंगे और जो भी आगे होना होगा उसके बारे में बता देंगे।
लेकिन खतरनाक जो हम देख रहे हैं आस्था के लिए जो करतब कर रहे हैं, ये क्या सही है अपने आप को चोट पहुंचाना?
जी ये चोट नहीं पहुंचाते हैं, ये जो है एक दिखाते हैं कि ये एक मनुष्य के अंदर जब देवता अवतरित हो रहे हैं फिर भी धारदार हथियार से हम उसको मारे, उसको कुछ नहीं हो रहा। ऐसी आप अचानक किसी को मार के देखो या थोड़ा सा ब्लेड से किसी को क्रॉस मार के देखो, तुरंत ब्लड आ जाएगा। लेकिन देवता अपने डांगरे से, फरसे से ऐसे जोर से मार रहा है तो उसको कुछ नहीं हो रहा है, वो दिखा रहा है कि ये मेरी शक्ति है सब कुछ। तो यहीं पे एहसास हो जाना चाहिए कि देवता के अंदर बहुत बड़ी शक्ति है जो कि इस संसार का संचालन कर रहे हैं, सृजन कर रहे हैं, किसी न किसी रूप में जो है हमारे साथ रहते हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया पुरोहित जी हमसे बातचीत करने के लिए, धन्यवाद। तो ये तीर्थ पुरोहित जी थे बद्रीनाथ से और उन्होंने बताया किस तरह से यहाँ पे यमुनोत्री से पूरा ये जो ग्रुप आया हुआ है और कहीं ना कहीं आस्था है, विश्वास है, देव डोलियाँ यहाँ पर होती हैं, शनि महाराज और बताया जा रहा है जो सोमेश्वर महाराज हैं वो यहाँ पर आए हुए हैं, डोलियों में लेकर उनको आए हुए हैं और देवता कहते हैं यहाँ पर अवतरित होते हैं। अभी kedarnath यहाँ पर आए हुए हैं और कल इनका प्रस्थान बद्रीनाथ के लिए होगा और उसके बाद ये लोग यमुनोत्री धाम पहुंचेंगे। तो मैं सरिता तिवारी, कैमरा पर्सन सिद्धार्थ के साथ उत्तराखंड तक kedarnath.